तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? I hope सब बढ़िया होंगे, ठीक हो। फाइनली गाइस आ चुके हैं सिद्धार्थ आनंद जी और ऋतिक रोशन के फाइटर के एक न्यू एपिसोड में वापस। तो गाइस आज चल रहा है day number 12 and second half Monday है। वही देखेंगे आज के लिए एडवांस नंबर है वो किस तरह निकल के सामने आए हैं और आज कितना नंबर है भाई वो आ सकते हैं। देखो गाइस पिछली बार संडे वाले मंडे को भाई इतना ज़्यादा ड्रॉप हो गया था कि सत्तर सत्तर प्रतिशत, जो कि ऐसा किसी ने भी नहीं सोचा था कि इतना बड़ा ड्रॉप कैसे हो सकता है। और अगेन हमें ऐसा भाई अभी नहीं चाहिए संडे को अगले मंडे को। तो एडवांस क्या कह रहा है कि भाई इतना ड्रॉप होगा या फिर उससे थोड़ा कम ही होगा, और संडे का फाइनल अर्ली एस्टिमेट है वो किस तरह निकल के सामने आ रहा है, तो सब कुछ फुल ऑफ डिटेल्स में जानने वाले हैं। उससे पहले आपको क्या करना है, डे वाइज Advance numbers हो and day wise box office collection reports हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी चैनल पर मिलता रहेगा। एंड आने वाले मूवीज़ का भी कर क्या रहे हो भाई, जल्दी से कर लो चैनल को सब्सक्राइब इस तरह अपडेट्स वीडियोस के लिए। Now move करते हैं सबसे पहले एक्चुअल में संडे को क्या हुआ है। मैंने शाम को आप सभी को बताया था कि भाई नाइट की ऑक्यूपेंसी अच्छी खासी ड्रॉप होने वाली है, देख लेते हैं कि भाई कितनी हुई है। 41 थी इवनिंग की, यहाँ पे टू डी की 41, जो कि नाइट की 25। मैंने बताया था भाई थर्टी से भी नीचे जाएगा मामला, जो कि बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। जो कि थ्री डी की 46 इवनिंग की, जो कि नाइट की ऑलमोस्ट 25 के आसपास ही है। मतलब जो तुम्हारे भाई ने बताया था भाई वो सही ही हुआ है। और नाइट की ओवरस भाई ड्रॉप रहती है संडे की, अगले दिन वर्किंग डे रहता है, ठीक है। एंड यहाँ पे मुंबई का देखें हाल तो भाई 53 इवनिंग की थी एंड 32 भाई नाइट की, अच्छा खासा ड्रॉप हुआ। एनसीआर में 36 नाइट की भाई 20, अच्छा खासा यहाँ पे भी ड्रॉप हुआ है। जो कि पुणे में 58 नाइट की ऑलमोस्ट 35, यहाँ पे भी ड्रॉप लगा है भाई। एंड बेंगलुरु में इवनिंग 56 नाइट ऑलमोस्ट 30, यहाँ पे ड्रॉप आई। हैदराबाद में 41 इवनिंग नाइट 30 एंड अहमदाबाद में 24 नाइट ऑलमोस्ट सिमिलर ही है भाई। ये देखकर अच्छा लगा भाई, अहमदाबाद ने बोला कि नहीं भाई हमारे लिए जैसा संडे वैसा मंडे। थ्री डी की ओर मूव करते हैं, 54 नाइट की 26 यहाँ पे मुंबई में भाई डबल ड्रॉप हो गया भाई। दिल्ली एनसीआर में 37 नाइट की ऑलमोस्ट 17, 50 50 के आसपास ड्रॉप हुआ है। पुणे में 60 नाइट की ऑलमोस्ट 42, बेंगलुरु में 60 इवनिंग की नाइट की ऑलमोस्ट 32 यहाँ पे ड्रॉप आई। हैदराबाद में 53 नाइट की ऑलमोस्ट 32। तो फाइनली भाई ज़्यादा हम नीचे बात नहीं करेंगे, एपिसोड लंबा हो जाएगा। तो कितना नंबर है वो आ सकता है, देखो जो मैंने आपको शाम को बताया था 13 करोड़ के आसपास, 13 टू 13.25 सम इतना भाई पकड़ लो आप, इतना आ सकता है नेट कलेक्शन 13 टू 30, थर्टीन दशमलव टू फाइव। तो अगर यही फिगर है गाइज वो आती है तो ओवरसीज मैंने आपको बताया था 4 टू 5 करोड़ तो भाई इजीली दिख रहा है, 4 से लेके 5 करोड़ के बीच में। तो ये जाएगा कहीं ना कहीं भाई 20 से लेके 21 करोड़ के बीच में वर्ल्ड वाइड की फिगर 20 टू 21 करोड़। और यही फिगर है गाइस वो रहती है जो गाइस मैंने आप सभी को बताया। तो भाई नेट जाएगा ऑलमोस्ट 181.60 करोड़ के आसपास, इससे थोड़ा ज़्यादा इससे थोड़ा कम है वो हो सकता है, मतलब कि एक सौ बयासी पकड़ते हैं हम डायरेक्टली गाइस मोटा मोटा 182 करोड़। तो अभी और 18 करोड़ चाहिए 200 करोड़ क्लब में एंट्री करने के लिए, ओनली फॉर 18 टू 19 करोड़ के बीच में, ठीक है। एंड ओवरसीज में जाएगा ऑलमोस्ट 85 टू 86 करोड़ के बीच में, 85 से लेकर 86 करोड़ पहले 11 दिनों में, जो कि वर्ल्ड वाइड की आज मेकर्स मेरे भाई पोस्टर दे सकते हैं 303, इससे थोड़ा एक करोड़ ज़्यादा कम आ सकता है। आप डायरेक्टली 303 करोड़ के आसपास पकड़ लो, 303 करोड़। और फाइनली यहाँ पर ऋतिक रोशन के पिक्चर फाइटर ने 300 करोड़ क्लब में एंट्री है गाइस वो ले ली है वर्ल्ड वाइड में। अब नेक्स्ट टारगेट होगा 200 करोड़ क्लब में नेट बिजनेस करना सिर्फ इंडिया से। लेट्स सी गाइस ये कब तक कंप्लीट है वो कर पाती है। हाँ, एक और भी टारगेट होगा कि यहाँ पे ओवरसीज में ऑलमोस्ट शतक जड़ना, यानी कि सेंचुरी ऑलमोस्ट पचासी छियासी हो जाएगा। तो आगे अभी 13-14 करोड़ का और बिजनेस है वो करना है, करेगी भाई, उम्मीद तो करते हैं। वार भाई 100 करोड़ नहीं निकाल पाई थी, बट वो मिडल ईस्ट यहाँ पे गैस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। विदाउट गल्फ यूएई में ये 100 करोड़ के आसपास आंकड़े को टच करेगी भाई ओवरसीज में, अपने आप पे बड़ी उपलब्धि होगी। मूव करते हैं गाइस अब आज की ओर, मंडे की ओर भाई कितना बिजनेस है वो आ सकता है। उससे पहले थोड़ी शोज काउंट देख लेते हैं। देखो यस्टरडे को शोज थे 10,500 के आसपास पूरे भारत में, including two D three D all of version, and today almost nine thousand seven hundred eight hundred के आसपास शोज है। तो मामला यहाँ पे शोज का 10,000 से नीचे गिरा है, ऑलमोस्ट 700-800 शोज है वो ड्रॉप हुए कंपैरिजन टू यस्टरडे। और ऐसा हम मैक्सिमम मूवी के साथ देखते हैं भाई, चाहे फिर पहला वीकेंड जैसे समाप्त होता है तो भाई मंडे को थोड़े शॉप शोज़ हैं वो नीचे आते हैं, जो गाइस ऐसा यहाँ पे भी हुआ है। एडवांस की बात करें तो गाइस मामला ऑलमोस्ट करोड़ों में तो है, जहाँ गाइस 1 करोड़ के आसपास एडवांस हुआ है, तो नंबर्स कितना आ सकता है फिर देखो, अगर 13 करोड़ के आसपास दिख रहा है संडे का, 13 करोड़ 25 भी आ सकता है, तो 50% ड्रॉप होगा तो 6.5 करोड़ के आसपास होगा, ठीक है। तो इस 50 से लेकर 60 के बीच में एक नॉर्मल ड्रॉप रहता है भाई संडे को अपने मंडे को। मामला साढ़े छः, छः, साढ़े छः करोड़ के आसपास आ जाता है तो पिक्चर के लिए काफ़ी अच्छा होगा, मतलब काफ़ी इसने अच्छा नंबर है वो निकाला है मंडे के दिन, ठीक है। मामला अगर गाइस 4 करोड़ से नीचे आ जाता है तो फिर गाइस वही हाल होगा जो पिछले संडे को मामले मंडे को था। मामला 4 करोड़ से नीचे आ जाता है क्योंकि पिक्चर ने लास्ट बार फ्राइडे को ऑलमोस्ट 6 करोड़ के आसपास नेट बिजनेस किया था। हमें वो भी देखना है भाई लास्ट फ्राइडे को क्या हुआ था, ऑलमोस्ट 6 करोड़ के आसपास। तो आज अगर 6 करोड़ से ज़्यादा जाता है तो गाइस पिक्चर के लिए काफ़ी बढ़िया नंबर होगा, ह्यूज नंबर होगा। और 5 लेके 5.5 करोड़ के बीच में आता है तो फिर ठीक है, एक एवरेज ड्रॉप हुआ है और मामला 4 करोड़ के आसपास आ जाता है तो फिर वही सिचुएशन है जो पिछली बार संडे को अगले मंडे को हुई थी।
तो हमें किसी भी हालत में भाई पाँच करोड़ के आसपास तो चाहिए ही चाहिए। Let's see guys, अब देखते हैं अगर पाँच करोड़ के आसपास आ जाता है तो पिक्चर के लिए अच्छा होगा और दो सौ करोड़ नेट गाइस मेरे भाई लोडिंग है। Let's see guys, और मंडे टेस्ट मेरे भाई पास है। फिर अब देखते हैं मैं यहाँ पे किस तरह भाई आज के शोज़ रहते हैं, किस तरह ऑक्यूपेंसी निकल के सामने आती है, फुटफॉल्स किस तरह के रहते हैं। एंड शोज़ काउंट तो भाई अच्छे खासे है ही है। और आगे वैसे भी अभी कई सारी मूवीज़ आ रही हैं, वैसे उनका देखा जाए इतना हाइप तो नहीं है बट आ तो रही हैं भाई, शोज़ तो जाएंगे, शोज़ जाएंगे तो नंबर कैसे आएंगे मेरे भाई। तो ये अभी बचे हुए तीन चार दिन जो वर्किंग डेज है तो भाई इसमें अच्छा खासा बिजनेस है वो निकालना होगा। तो पाँच करोड़ let's see guys, अब देखते हैं इतना आएगा या फिर नहीं। तो फिलहाल गाइस सभी के लिए इतना ही।